Hello students, welcome back once again to your very own channel that is Maths Zone with Pratyush. So finally we are back with a new video related to your uh, one of the most um, important notification released by NTA. NTA stands for National Testing Agency. तो ये तो आपको पता ही होगा, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी हमारा 2019 के बाद वो हमारा जो JEE Mains है, जे डबल ई मेंस और जेई एडवांस जो एग्ज़ाम होता है उसको कंडक्ट करता है राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी। तो <clears throat> पब्लिक नोटिस फर्स्ट मार्च को आया है ये वाला। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सा वीडियो बनाना था मुझे, बट टाइम नहीं मिल रहा था इसलिए बना नहीं पाया। बहुत बच्चों का बहुत कन्फ्यूजन था, बहुत डाउट्स वगैरह था। तो ये वाला वीडियो में मैं ट्राई करूँगा कि सारा डाउट, सारा कन्फ्यूज़न आप लोगों का दूर हो जाए और सारा कुछ का कैसे रजिस्ट्रेशन क्या वगैरह करना है, कितना क्या फ़ीस है, सब कुछ मैं आप लोगों को ये वाला वीडियो में जितना हो सके जितना कम टाइम में सब कुछ डिटेल में बताने का ट्राई कर रहा हूँ। तो पूरा लास्ट तक देखेंगे वीडियो को और जितना हो सके जो भी बच्चों को डाउट्स वगैरह हैं आप लोग उसको शेयर कर सकते हो ताकि उनका जो डाउट्स क्वेरीज था वो सब कुछ एक वीडियो में within ten to fifteen minutes आपका क्लियर हो सके। तो ये जो है आप लोगों का एक तारीख को नोटिस आ गया है। जैसे कि बहुत दिनों से इंतज़ार था कब डेट होगा, कितना बार होगा, कितना बार, जैसे कि पिछला साल चार बार एग्ज़ाम हुआ था, बट इस बार दो अटेम्प्ट का वो मतलब अनाउंस किए हैं। तो देख लेते हैं क्या क्या लिखा है। Inviting online applications for joint entrance examination J E E main 2022 session one, ये सेशन वन के लिए है। The department of higher education minister education government of India, ये छोड़ो जो जो बोला गया है। Joint JEE main to NTA from 2019 onward से वो लोग कंडक्ट कर रहे हैं, उससे पहले सीबीएसई कंडक्ट कर रहा था। तो joint entrance examination JEE main two paper का कंटेन रहता है वो। Paper one is conducted for the admission of undergraduate engineering programme BE bachelor of engineering और BTech bachelor of technology at N I Ts, I I Ts and other central funded technical institute. ये तो आप लोगों को पता है, ये सर मैं नहीं बता रहा। और तो इस बार और पेपर टू कंडक्ट होता है आपका bachelor of bachelor of architecture और बैचलर ऑफ प्लानिंग के लिए वो पेपर टू कंडक्ट करते हैं। तो दो पेपर मेनली होता है। तो आप लोगों का जो पेपर है मेनली आप लोगों का पेपर वन से कंडक्ट किया जाएगा, जो बैचलर ऑफ बी टेक या फिर बी ई बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी और बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग जो होता है उसको करते हैं। तो JEE main 2022 will be conducted in two session, ये वो पूरा क्लियरली मेंशन कर दिया कि दो सेशन में आप लोगों का होने वाला है 2022 एंड 2023 के लिए। उसके डिटेल्स यहाँ पे गिवन है। तो पेपर वन जो है हम जो डिस्कस कर रहे हैं that is for your bachelor of engineering and bachelor of technology, that is for paper one.
पेपर टू जो है, पेपर टू का दो भाग में वो डिवाइड कर दिया है, two A two B. Two A for bachelor of architecture and two B for bachelor of planning, ठीक है। तो क्या-क्या सब्जेक्ट्स रहता है वो पहले देख लेते हैं। पहले मैं बीटेक का बात कर रहा हूँ। सब्जेक्ट्स रहता है आपका मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री, ये तो आपको पता है। मैथ में आपको सेक्शन, दो sections, two sections will be there. Section A में आपको बीस क्वेश्चन, सेक्शन बी में बीस क्वेश्चन, सेक्शन सी में बीस क्वेश्चन, मतलब फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स का ईच आपको ट्वेंटी क्वेश्चन करना है। और सेक्शन ए में आपको टेन क्वेश्चन दिया गया है, but out of ten you have to attempt any five question, ठीक है। Section A is all about MCQ, section B is all about your subjective type question. Mode of examination will be computer based test will be there. Computer based test का बहुत बच्चों का कन्फ्यूजन रहता है कि जे ऑनलाइन मोड एग्ज़ाम देते देते दो साल में आ, कुछ बच्चों का लगता है कि सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट मतलब घर में बैठ के लैपटॉप या फिर कंप्यूटर पकड़ के वहाँ से एग्ज़ाम देना है, बट वो नहीं है। सीबीटी का मतलब होता है जेई NTA, वो खुद आपको डिसाइड करेगा कहाँ पे सेंटर होगा, जो सेंटर प्रेफरेंस आप लोग देंगे। सेंटर प्रेफरेंस देने के बाद वो जहाँ पे सेंटर आएगा वो सेंटर में जाके आप लोगों को उन्हीं के सेंटर में सिस्टम को अप्लाई यूज़ करके आपको वहाँ पे एग्ज़ाम देना है। तो ये घर से डायरेक्टली ऑनलाइन एग्ज़ाम नहीं हो रहा है, तो उसको पहले से क्लियर हो जाएंगे। दो शिफ्ट में वो एग्ज़ाम कर रहे हैं। फर्स्ट शिफ्ट आपका नौ से बारह तक होगा, सेकंड शिफ्ट आपका थर्ड थ्री से सिक्स तक होगा। तो जो शिफ्ट में आपको दिया जाएगा आपका एडमिट कार्ड में, वहाँ से आपको करना है। Same concept will be there. Paper two A bachelor of architecture में आपका mathematics part one, aptitude test part two and drawing test part three है। और वैसे ही बी प्लानिंग में mathematics part one, aptitude test part two and planning part part three में है। तो वहाँ पे अगर देखा जाए अच्छे से तो यहाँ पे आपका मैथ का सेक्शन ए में twenty M C Q, section B में दस तो, but out of which you have to attempt any five question. और ये फिफ्टी, ये टू, तो टोटल आपका एटी टू हो गया। और इधर में आपका मैथ वैसे ही ट्वेंटी, यहाँ पे ten, out of which you have to attempt any five, मतलब ट्वेंटी प्लस फाइव ट्वेंटी फाइव, इधर पचास, ये ट्वेंटी फाइव, मतलब टोटल एक सौ पाँच। तो हर एक क्वेश्चन का फोर मार्क होता है, तो मतलब यहाँ पे नाइन्टी है, मतलब नाइन्टी इंटू फोर कर दो, ठीक है, इतना होगा। इधर में एटी टू और एक हंड्रेड पाँच, तो उसको करके आप लोग करना है। इनका भी मोड ऑफ एग्जामिनेशन अगर देखा जाए तो इनका भी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा और इनका भी सीबीटी होगा। और इनका शिफ्ट, शिफ्ट भी वही नौ से बारह, इनका तीन से छः, और इनका सेकंड शिफ्ट में ही होने वाला है तीन से छः। तो it is all about your timings and date of your format, जो भी होना चाहिए, क्या क्या आना चाहिए। और डिटेल में मैं नीचे में कुछ ऐड किया हूँ, उसको देख लेंगे, पहले देख लो। For paper one and part one of paper two each subject will two section, दो सेक्शन दिया गया है। Section A will be multiple type question, MCQ type question will be there, and section B will be question whose answer are to be filled is a numerical value, मतलब that is your subjective type question, ठीक है। Section B candidate have to attempt any five question, मतलब दस क्वेश्चन था, you have to attempt any five questions and there will be negative marking for both section A and section B. यहाँ पे पूरा चेंज कर दिया है। बाकी पहले क्या होता था ना, एमसीक्यू में आपका नेगेटिव मार्किंग रहता था, सब्जेक्टिव में नेगेटिव मार्किंग नहीं रह रहा था। तो अभी से इस साल से ये सेशन से आपका सब्जेक्टिव में भी नेगेटिव मार्किंग रहेगा। क्या ये क्लियर है सबका? नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे सब्जेक्टिव में भी रहेगा। और डिटेल में मैं बताऊंगा बाद में, जब हम मैं डिटेल में आपको बताऊंगा सारा कुछ सेक्शन बी में, बट यहाँ पे सब्जेक्टिव आपका नेगेटिव मार्किंग रहेगा। Enter the correct integer value of the answer using the mouse and the on screen virtual numerical keyboard in the place designated to to the enter answer. For section B the answer should be rounded off to the rounded off to the nearest integer. मतलब कहीं पे कि क्या निकलता था, 10.5 निकलता था, 10.7 निकलता था, कुछ कुछ में पहले बार में ऐसा होता था। बट अभी वो बोल रहा है कि उसको राउंडिंग ऑफ करके, सपोज कहीं पे 10.2 लिखा है तो उसको आपको राउंडिंग ऑफ करके 10 लिखना है, कहीं पे 11.8 निकला है तो उसको राउंडिंग ऑफ करके आपको 12 का वैल्यू को इंटीग्रल वैल्यू होना चाहिए, वहाँ पर पॉइंट वाला वैल्यू नहीं रहेगा। और इंटीग्रल वैल्यू अगर आपका गलत हो गया, अगर मान लो 10 निकलना चाहिए आपका 11 निकल गया, फिर 12 निकल गया, फिर 9 निकल गया, तो वहाँ पर आपको माइनस मार्किंग मिलेगा सब्जेक्टिव में भी, ठीक है। तो दैट इज़ द कॉन्सेप्ट। तो और रफ के लिए कंफ्यूजन हो रहा है कि सर सब्जेक्टिव होगा तो कैसे कहाँ पे करेंगे, कंप्यूटर में रफ करेंगे क्या, तो उस उनको वो लोग रफ प्रोवाइड कर देंगे, रफ से आप लोग वहाँ से कर देना। Medium medium of medium of question paper drawing from the National Education Policy, medium जो आसामी, बंगाली, Kannada, Malayalam, ये सब लैंग्वेज दिया गया है, इस सब लैंग्वेज में आप लोग कर सकते हो। डेट ऑफ द एग्जामिनेशन, ये सबसे इंपॉर्टेंट कहानी। सेशन 1 सेशन 2 दो सेशन में आप लोगों का एग्जाम होने वाला है। सेशन 1 का जो डेट्स है दैट जो हम प्रोबेबल मतलब कर रहे थे 16 से लेके 21 April तक आप लोग का पहला सेशन है, और सेशन 2 आपका 24 मई से लेके 29 मई तक है। तो आप लोग का जो सी बी एस ई ट्वेल्थ के जो बच्चे हैं जिनका एग्ज़ाम 26 April से स्टार्ट हो रहा है, तो माइनर सब्जेक्ट पहले स्टार्ट होगा, तो मोस्ट प्रोबेबली फर्स्ट मई से आप लोगों का मेजर सब्जेक्ट स्टार्ट होने वाला है। तो फर्स्ट मई से लेके आप लोग पकड़ लो 15 या 20 मई तक, क्योंकि यहाँ पे 24 से सेशन 2 होगा उसका, तो ऑब्वियसली वो C B S E N T A बात करके ही उनका <laughs> जो भी टाइमलाइन सेट किए होंगे, क्योंकि कभी भी वो बोर्ड्स के अंदर कभी भी वो दे नहीं देता, तो इसलिए उसका पहला कर रहा है उसके बाद में कर रहा है, तो उसके बीच में जो है आपका बोर्ड्स का प्रिपरेशन करना है। तो दोनों सेशन में आपको देना है। तो कुछ पॉइंट्स यहाँ पे लिखा गया है, जैसे कि candidates can apply JEE Main session 1 through the online mode from पहला मार्च से 31 मार्च तक आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, 5 P M only, up to 5 P M. The fees can be paid online, online आप कर सकते हो अप टू 31 मार्च तक। डेबिट कार्ड वो वगैरह लिखा है। In the first session of JEE Main only section 1 will be visible and candidate can opt for that. In the next session session 2 will be visible. तो फिर वो पहला सेशन जब आप अप्लाई कर रहे हो, मतलब अभी आप ओनली पहला सेशन के लिए भी अप्लाई कर सकते हो, सेशन 2 के लिए बाद में आप लोग को अप्लाई करने के लिए टाइम मिलेगा।
One of the application form to be submitted by a candidate for each session. एक सेशन के लिए आपको एक ही फॉर्म, फॉर्म सबमिट कर सकते हैं, दो तीन नहीं कर सकते एक सेशन के लिए, बट दो सेशन आप कर सकते हो। Multiple application form submitted by a candidate for the same season will not be accepted and तो दो एक बार में सेम नाम का दो application form वो कभी भी नहीं लेगा। Candidate are requested to fill up the application form very carefully, no correction will be permitted. यहाँ पे पहले में क्या होता था, करेक्शन के लिए वो टाइम देता था, बट अभी वो पहले से बोल दिया कि को, कोई भी करेक्शन के लिए आप लोग को टाइम नहीं देगा, मतलब टाइम क्या और नेक्स्ट आपको ऑप्शन भी नहीं देगा। तो जो भी करना है पहले अटैम्प्ट में ही आपको अच्छे से फॉर्म को अच्छे से फिलअप करना है। कैसे क्या फॉर्म फिलअप रहेगा मैं उसका और एक वीडियो ले आऊँगा अगर आप लोग बोलोगे। Candidate who desire to appear JEE Main 2022 may see detail information bulletin, उनके डायरेक्टली साइट में जाके आप लोग उनका और जो भी डाटा देखना है आप लोग देख सकते हो, या फिर कोई भी क्वेरीज है तो आपको टोल फ्री नंबर और यहाँ पे उनका वेबसाइट दिया गया है। So this is all for from the NTA site जो किया था, तो उसी को बेस करके जो जो कॉन्सेप्ट था मैंने बता दिया। मेन है आपका डेट्स को आपको मेंशन करना है। Date is about from sixteenth April to twenty first, twenty first April for session 1, and second session will be from twenty fourth May to twenty ninth May. ठीक है, थोड़ा यहाँ पे मैं अनाउंस डेट जो था उसको थोड़ा सा मैं और ब्रीफ में बता दिया हूँ। यहाँ पे events, important dates announce, April session, May session, release of notification first March को निकला, मई का फर्स्ट मार्च को ही निकला है। स्टार्टिंग ऑफ रजिस्ट्रेशन फर्स्ट से हो रहा है, इनका मई का सेशन का एट्थ April से स्टार्ट होगा। एंड ऑफ रजिस्ट्रेशन यहाँ पे थर्टी फर्स्ट का, यहाँ पे थर्ड मई में आपका कंप्लीट होगा। Last date of fee payment यहाँ पे थर्टी फर्स्ट मार्च और यहाँ पे last date of fee payment will be third May. ठीक है, मतलब बोर्ड चल रहा होगा आप लोगों का, वहाँ पे आप फॉर्म भर रहे होगे। And exam city announcement first week of 2022 में आपका अनाउंस हो जाएगा और ये सेकंड वीक ऑफ मई में आपको अनाउंस हो जाएगा। Release of admit card most probably second, ये टेंटेटिव डेट से पूरा कंफर्म डेट नहीं है, वो NTA फिर से बोलेगा। Release of admit card second April, second week of April, यहाँ पे थर्ड वीक ऑफ मई में आपका रिलीज कर देगा। JEE Main 2022 exam first session sixteen April से twenty first April, second session twenty fourth May से ट्वेंटी नाइन्थ में। ठीक है, डिस्प्ले आंसर की आपका मई में मिलेगा सेशन वन का, जून में मिलेगा सेशन टू का। Declaration of the result May में मिलेगा, इसका आपका जून में मिलेगा। काउंसलिंग स्टार्ट होगा जून जुलाई का सेशन वन का, और जून जुलाई वही मतलब लगभग सेम डेट्स में वन और टू का आप लोग का सेशन स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, तो वही सब है। रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंडक्टेड दो सेशन में होगा, April May में, ऑनलाइन मोड में करेंगे। फर्स्ट से एट April तक आपको करना है। कैंडिडेट्स और रजिस्ट्रेशन फॉर देखना, ये सब कुछ पॉइंट्स लिखा गया है, आप लोग देख सकते हो। रजिस्ट्रेशन में एक बार ही करना है। ऑनलाइन पेमेंट में आप लोग ये सारा डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड सब कुछ यूज़ कर सकते हो। मेन पार्ट है कि कितना आपका फ़ीस है, एप्लीकेशन फ़ीस थोड़ा देखेंगे। अगर आप बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग और बीटेक का कर रहे हो सब कुछ जनरल जनरल ओबीसी के लिए आप लोग का बॉयज़ के लिए सिक्स फिफ्टी, गर्ल्स के लिए थ्री ट्वेंटी फाइव, और एग्जाम सेंटर आउटसाइड इंडिया अगर करेंगे वो थ्री थाउजेंड, इनका पंद्रह सौ, पूरा आधा। और S T S C third candidate उनके लिए बॉयज़ के लिए है थ्री ट्वेंटी फाइव, गर्ल्स के लिए है थ्री ट्वेंटी फाइव, अदर्स के लिए one one five zero zero, fifteen hundred. और वैसे ही अगर हम सेम कॉन्सेप्ट वही सब लिखा गया है यहाँ पे, फीस स्ट्रक्चर आप लोग देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है, देख लेना आप लोग। फिर नो करेक्शन फैसिलिटी जो भी जो भी वहाँ पे लिखा था वहाँ पे कोई भी करेक्शन करने नहीं देगा। eligibility क्राइटेरिया क्या होगा ना, student must check complete JEE eligibility criteria provide by in the given below. क्या क्या होना चाहिए, एग्जाम मोड आपका ऑनलाइन मोड में होगा, पेपर टू दो पेपर होगा, टाइम ड्यूरेशन एक घंटा का दिया जाएगा। Type of question there will be objective type question as well as subjective type question. Language वो दे देगा जेई की तरफ से, वो अलग अलग रीजनल लैंग्वेज दिया है। Total number of questions there will be total 90 questions in paper one BTech and BE में, 82 questions in paper two A bachelor of architecture में, और 105 questions in bachelor in planning में, ठीक है। मार्क्स क्या है, पेपर वन जो बीटेक का था वो 300 था, नाइन्टी थ्री हंड्रेड का था, और बैचलर ऑफ आर्किटेक्चर और बैचलर ऑफ प्लानिंग का उनका 400 मार्क का था। मार्किंग स्कीम क्या है ये ध्यान से रखेंगे। For every correct question you will get four marks, सारे सही क्वेश्चन के लिए चार मार्क मिलेगा और एक गलत क्वेश्चन के लिए आपका माइनस वन घटेगा, मतलब वन बाई फोर हम बोल सकते हैं। चार क्वेश्चन मतलब एक सही किए तो चार मार्क, एक गलत किए तो minus one mark, negative marking section B का, ठीक है। और वही सेम कॉन्सेप्ट है, फिजिक्स का ट्वेंटी सेक्शन ए में, मैथमेटिक्स का twenty, chemistry twenty, total ninety. Section B में दस, दस और दस, मतलब टोटल आपको फिफ्टीन क्वेश्चन करना है ईच सेक्शन में, मतलब पाँच पाँच क्वेश्चन करना है। तो मार्क डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पे हंड्रेड, यहाँ पे हंड्रेड, यहाँ पे हंड्रेड, तो टोटल विल बी और थ्री हंड्रेड, ठीक है। मतलब यहाँ पे थ्री हंड्रेड कैसे हो रहा है कि ये ट्वेंटी प्लस फाइव इधर से, इधर ट्वेंटी प्लस फाइव, इधर से ट्वेंटी प्लस फाइव, तो twenty five into four hundred, hundred hundred, तो टोटल थ्री हंड्रेड मार्क्स, ठीक है। और वैसे ही आर्किटेक्चर के लिए यहाँ पे फिफ्टी था, ये टू हंड्रेड मार्क्स चार मार्क के, ये ट्वेंटी इधर से पाँच, ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड, ये टू, यहाँ पे ट्वेंटी है, सॉरी यहाँ पे टू लिखा गया, ये ट्वेंटी फाइव ड्राइंग टेस्ट और वो हो गया आपका हंड्रेड, तो वो चार सौ मार्क का हो गया। और यहाँ पे मैथमेटिक्स का ट्वेंटी, यहाँ से पाँच हंड्रेड, यहाँ पे टू हंड्रेड, यहाँ पे हंड्रेड, तो ये चार सौ मार्क का टोटल हो गया। और वही है सेम क्वेश्चन फिजिक्स केमिस्ट्री, उनका फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स आता है, इनका मैथमेटिक्स ड्राइंग और एप्टीट्यूड बी आर्क के लिए और प्लानिंग के लिए मैथमेटिक्स प्लानिंग और आपका एप्टीट्यूड सेशन। तो यहाँ पे सब कुछ syllabus मैंने दे दिया है, इसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग वहाँ से देख लेना। फिजिक्स का ये सारा है, मेनली वो फोकस कर रहा है इलेवन ट्वेल्थ का एन सी ई आर टी बेस्ड जो भी syllabus था आपका, मैथमेटिक्स केमिस्ट्री हो गया, physical chemistry, organic chemistry, inorganic chemistry, फिर बाकी बी आर्किटेक्चर और बी प्लानिंग का भी यहाँ पे सब notification मैंने दे दिया है। सो सब कुछ डिटेल में दिया गया है, आप लोग को अगर देखना है तो आप लोग वहाँ से डाउनलोड करके देख सकते हो। तो इतना था आज के वीडियो में। आई होप आप लोग इससे कुछ हेल्प मिल जाएगा, जो भी कन्फ्यूजन था, जो भी डाउट्स था वो लोग आप लोग का क्लियर हो गया होगा। और कुछ भी डाउट्स से क्वेरीज अगर है आप लोग कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, तो और क्लियरली मैं आप लोगों को उसको समझा सकता हूँ। और ज़्यादा से ज़्यादा <clears throat> थोड़ा ट्वेल्थ जो भी पास आउट करेंगे उनको, और या फिर जो ड्रॉपर्स बचे हैं उनको शेयर कर देंगे, ताकि जो भी कन्फ्यूजन था एक सेशन दो ठो होगा या चार ठो होगा, तो क्लियरली मेंशन कर दिया कि दो ठो ही सेशन होगा, सेशन वन April में होगा, सेशन टू May में होगा, बाकी सारा डिटेल्स मैंने बता दिया, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो शेयर करेंगे, और अगर कुछ भी प्रॉब्लम होगा, कुछ भी क्वेरीज रहेगा तो आप लोग कमेंट करना, मैं उसके ऊपर और एक वीडियो बना दूंगा, ठीक है। आज के लिए इतना ही फिर, thank you so much and मिलेंगे फिर नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन वीडियो में। Till then take care, stay safe, thank you so much.